As a beginner trader मैंने जब trading जर्नी की शुरुआत की थी तो मुझे भी यही दिक्कत होती थी कि ये बहुत सारे candlestick patterns को याद कैसे रखें। मगर हमेशा मैं ये सोचता था कि क्या जो मैं candlestick patterns को मेमोराइज करके जो चार्ट में लगा रहा हूँ उसी तरीके से जो एक प्रोफेशनल ट्रेडर या प्रॉफिटेबल ट्रेडर भी अप्लाई कर रहा है। अगर प्रोफेशनल ट्रेडर चार्ट में सिर्फ पैटर्न्स ही ढूंढते रहेंगे तो वो एनालाइज कब करेंगे, एनालाइज करके trading डिसीजन कैसे बनाएंगे और trading डिसीजन बना के प्रॉफिटेबल कैसे बनेंगे। ये सभी सवालों का मुझे जवाब मिलते मिलते एक डेढ़ दो साल तो लग ही गए। फिर बाद में मेरे एक्सपीरियंस और बहुत सारे बुक्स और वीडियोस देखने के बाद ये समझ में आ गया कि ये सब पैटर्न्स या candlestick patterns जो हैं एक प्रोफेशनल ट्रेडर मेमोराइज नहीं करता है, वो चार्ट में कुछ अलग ही देखता है जो एज ए बिगिनर हमें देखने के लिए नहीं सिखाया गया है। इसीलिए हमारा trading जर्नी जो होती है बहुत बड़ा सा लर्निंग कर्व होके आती है। एज ए रिटेल ट्रेडर हमारा जर्नी बहुत बड़ा होता है। हम पहले कैंडलस्टिक को सीखते हैं, फिर पैटर्न्स को याद रखने की कोशिश करते हैं, फिर उनको कैसे चार्ट में लगाना है वो देखते हैं, फिर उनको ढूंढने लगते हैं, फिर सपोर्ट और रेजिस्टेंस को सीखते हैं। ऐसे करते करते दो चीज तो जरूर हमने खोया होगा। एक होता है समय जो किसी भी कीमत पर वापस नहीं आने वाला है, और दूसरा है पैसा जो इस पैटर्न्स को सीखते सीखते हमने गवाया है। अगर आप भी एक ट्रेडर हो और आपको भी ये दिक्कत हो रही है कि ये पैटर्न्स को कैसे याद रखें या कैसे सीखें, तो आप ये video को जरूर अंत तक देखना। और मैं एक चीज का विश्वास आपको जरूर दिलवाना चाहता हूँ इस video से कि आपको उन कोई भी पैटर्न्स को याद रखने की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ये जो video में बताया गया कॉन्सेप्ट्स पर आप चार्ट पे अप्लाई करेंगे तो बहुत सारे trading डिसीजंस आप आसानी से ले सकते हो और मैक्सिमम टाइम या ज्यादातर टाइम आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर के साथ आप trading कर सकते हो। चलिए दोस्तों, अगले सेक्शन में मिलते हैं, समझते हैं ये कैंडलस्टिक क्या होता है, इसके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स बिना कोई पैटर्न्स को याद रखे कैसे कोई कैंडलस्टिक चार्ट को trading करे, वो सभी सवालों का और कॉन्सेप्ट्स का सिंप्लीफाइड वे में मैं बताने की कोशिश करूंगा। उससे पहले आप सभी लोगों का आपके अपना channel GoDelta में स्वागत करता हूं और आपका trading जर्नी में इस video द्वारा मैं एक वैल्यू ऐड करने की कोशिश करने की एक चेष्टा करता हूं। चलिए दोस्तों, हम इस सेशन में ये कैंडलस्टिक क्या होता है वो समझेंगे और कैंडल फॉर्मेशन के बारे में सीखेंगे। जैसे कि हम सबको पता है कि ये कैंडलस्टिक में दो प्रकार के कैंडलस्टिक होते हैं, एक ग्रीन कलर का होता है एक रेड कलर का होता है। ये तो एकदम बेसिक कॉन्सेप्ट है जो हर कोई आज trading कर रहा है उसे पता तो होगा ही। जो जो कोई भी कैंडल ग्रीन होता है वो हमें, हम उसे बुलिश कैंडल भी कहते हैं। वैसे ही जो, जो कोई भी कैंडल रेड या लाल रंग का होता है हम उसे बेरिश कैंडल भी कहते हैं। ये जो लाल या हरा या रेड या ग्रीन कैंडल जो होते हैं वो हमें चार चीजों का इंफॉर्मेशन देते हैं। वो किसी भी trading सेशन का या किसी भी टाइम फ्रेम का trading एक्टिविटी को बताता है। तो trading एक्टिविटी से हमें चार चीजों का पता चल जाता है। एक होता है ओपन, एक होता है क्लोज, एक होता है हाई और एक होता है लो। ये चार चीजों का इंफॉर्मेशन एक कैंडलस्टिक हमें देने की कोशिश करता है। उसके अलावा भी आप जैसे कि आप देख रहे हो इस video में मैंने विक्स को रिप्रेजेंट किया है, मैंने बॉडी को रिप्रेजेंट किया है और प्राइस रेंज को रिप्रेजेंट किया है। ये क्या होता है हम इस कॉन्सेप्ट को समझते समझते आगे चलेंगे। पहला हम समझेंगे कि ये ग्रीन कैंडल कैसा बनता है। मेरे बहुत सारे व्यूवर्स जो है बिगिनर्स हैं, तो इसीलिए मुझे एकदम बेसिक से स्टार्ट करना पड़ रहा है और करना भी है, और इससे एक कंटिन्यूएशन भी बनती है इस video का, ताकि जब भी आपको कुछ डाउट आए तो आप जितने भी बार चाहे तो उसे रिवाइंड करके देख सकते हो। तो पहला हम समझेंगे कि ये ग्रीन कैंडल कैसा बनता है। जब भी एक कैंडल बनता है या किसी भी चार्ट में हम कैंडलस्टिक को देखते हैं तो वो सबसे पहला एक चीज बताता है, वो है कि कैंडलस्टिक टाइम बेस्ड होते हैं। यानी whichever time frame you are referring to, each candlestick on a candlestick chart represents the trading activity of that particular time. यानी जैसे कि मैंने बताया था कि हर एक कैंडल उस टाइम फ्रेम का trading एक्टिविटी बताता है, इसीलिए हम उसे टाइम बेस्ड बताते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम समझेंगे, एक स्टॉक है XYZ limited. इस एग्जाम्पल को समझने के लिए डेली टाइम फ्रेम को लेते हैं ताकि हमारा कॉन्सेप्ट इजीली समझ में आए। ये XYZ limited जब trading सेशन का डे स्टार्ट हुआ 9:15 को, मान के चलते हैं कि वो ओपन हो गया हजार रुपए पे। वैसे ही उस trading सेशन के दौरान trading करते करते उसने लो लगाया था 990 रुपए का, और वैसे ही trading करते करते उसने हाई लगाया था 1020 रुपए का। trading सेशन समाप्त होते समय उस स्टॉक का प्राइस क्लोज हो गया था 1015 रुपए पे। अगर हम ये स्टॉक XYZ limited का trading एक्टिविटी एक कैंडलस्टिक या उस दिन का trading एक्टिविटी रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं तो कैसे दिखेगा? ओपन हुआ था हजार रुपए पे, क्लोज हुआ था 1015 रुपए पे, लो लगाया था 990 रुपए का और हाई बनाया था 1020 रुपए का। ये चारों पॉइंट को हमने डाल दिया इस पे। अभी हम ओपन और क्लोज को एक बॉक्स बनाएंगे और हम पूछेंगे कि ओपनिंग प्राइस क्लोजिंग प्राइस से ज्यादा है कि नहीं। इस केस में हमारा ओपनिंग प्राइस था हजार रुपए और क्लोजिंग प्राइस था एक हजार पंद्रह रुपए, तो क्लोजिंग प्राइस ओपनिंग प्राइस से ज्यादा है। तो क्लोजिंग प्राइस जब कभी भी उस ट्रेडिंग सेशन में ओपनिंग प्राइस से ज्यादा होता है तो हम ग्रीन कैंडल रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये बॉक्स जो बना है, ये, ये बॉक्स के अंदर हम ग्रीन कलर डालेंगे। ये बुलिशनेस को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि आप देखेंगे तो हजार रुपए पे ओपन हुआ था, एक सौ पंद्रह रुपए पे क्लोज हो गया। तो उस ट्रेडिंग सेशन में ट्रेडर्स ने उस स्टॉक को ऊपर ले गए एक हजार से एक हजार पंद्रह तक। उसी तरह से अगर हम लाल कैंडल को रिप्रेजेंट करना चाह रहे हैं तो उसी एग्जाम्पल को हम लेंगे, थोड़ा सा डिफरेंस डाल के वो एग्जाम्पल को समझेंगे। एक्स वाई जेड लिमिटेड है, हजार रुपए पे ओपन हुआ था, नौ सौ अस्सी रुपए का लो लगाया था, एक हजार पांच रुपए का हाई बनाया था और नौ सौ नब्बे रुपए पे क्लोज हुआ था। उसी तरह से हम हाई लो ओपन क्लोज को चार पॉइंट डालेंगे और ओपन और क्लोज का बॉक्स बनाएंगे। इसमें लाल डालना या हरा डालने के लिए हम एक प्रश्न पूछेंगे कि क्लोजिंग प्राइस ओपनिंग प्राइस से ज्यादा है कि कम है। ज्यादा है ग्रीन कलर डालेंगे, अगर क्लोजिंग प्राइस ओपनिंग प्राइस से कम है तो रेड कलर डालेंगे। हमारे केस में हजार रुपए पे ओपन हुआ था, क्लोज हुआ था नौ सौ नब्बे रुपए पे, तो क्लोजिंग प्राइस ओपनिंग प्राइस से कम है, इसीलिए हम ये लाल कलर से रिप्रेजेंट करेंगे। ये बेरिशनेस को रिप्रेजेंट करता है, मंदी को रिप्रेजेंट करता है। अगर लॉजिकली आप सोचेंगे तो ये सही भी है। जब ट्रेडिंग सेशन ओपन हुआ था हजार रुपए पे, ट्रेडिंग करते करते ट्रेडर्स ने उस प्राइस को नौ सौ नब्बे रुपए पे लाके क्लोज किया है, तो एक्चुअली प्राइस गिरा है हजार रुपए से नौ सौ नब्बे रुपए तक। ये हो गया हमारा कैंडलस्टिक फॉर्मेशन। जो भी सेक्शन, जो भी पार्ट उस कैंडलस्टिक का ओपन और क्लोज के बीच में बनता है उसे हम बॉडी कहते हैं, और जो भी बच जाता है हाई और लो के बीच जब बॉडी बनने के बाद, उसे हम विक्स कहते हैं। कुछ लिटरेचर पढ़ेंगे या ब्राउज करेंगे तो उसे शैडो भी कहते हैं। तो दोनों एक ही चीज को डिनोट करते हैं, विक्स कहो या शैडो कहो, वो एक ही चीज को दर्शाते हैं। बॉडी जो है वो ओपन और क्लोज के बीच में बनता है, वैसे ही ये विक्स जो है वो हाई और लो, किसी भी कैंडल का हाई और लो ओपन और क्लोज से कैसे रिलेटेड है वो बताते हैं। आप कैंडलस्टिक में देखेंगे तो वो इजीली दिख रहा है। जैसे कि हमने अभी पढ़ा ये कैंडलस्टिक कैसे फॉर्म होते हैं और वो कैसे रिप्रेजेंट होते हैं, जैसे body, wicks, open, high, low, close. उसी तरीके से अगर आप देखेंगे तो और एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट को मैंने वहां पे मार्क किया है, वो है प्राइस रेंज। ये कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइस रेंज जो है हम अगले सेक्शन में भी यूज करेंगे, उसके लिए इसको समझना बहुत जरूरी है। इसी कॉन्सेप्ट पे हमारे बहुत सारे आगे के कॉन्सेप्ट्स डिपेंड होते हैं, इसीलिए आप इसे ध्यान से समझिए। ये बहुत ही सिंपल है। किसी भी कैंडल का प्राइस रेंज उस कैंडल का रेंज बताता है। अगर बुलिश है तो किस प्राइस से किस प्राइस तक गया था वो रिप्रेजेंट करता है। अगर वो बेरिश है तो किस प्राइस से किस प्राइस तक गया था वो दिखाता है। अगर सिंपल भाषा में समझाएं तो सिर्फ हमें क्या करना है कि किसी भी कैंडल का हाई और लो को देखना है और उस प्राइस का वैल्यू जो आता है उसे हम प्राइस रेंज कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे एक एक्सवाईजी लिमिटेड है जिसने हाई लगाया था हजार रुपए का, लो बनाया था नौ सौ अस्सी रुपए का, तो हाई बन गया हजार रुपए और लो बन गया नौ सौ अस्सी रुपया। तो हम प्राइस रेंज कैसे निकालेंगे? हम हाई और लो को माइनस करके प्राइस रेंज को निकालते हैं। हजार माइनस नौ सौ अस्सी रुपए करेंगे तो बीस रुपए आएगा, तो बीस रुपए हमारा प्राइस रेंज है। किसी भी कैंडल का हाई और लो को जब माइनस करते हैं तो हमें प्राइस रेंज निकल के आता है। वो इरेस्पेक्टिव ऑफ ग्रीन या रेड, हरा रंग का कैंडल ले लो या लाल रंग का कैंडल ले लो या बुलिश कैंडल ले लो या बेरिश कैंडल ले लो, कॉन्सेप्ट तो सेम ही रहेगा। आपको हाई में से लो माइनस करना है तो आपको प्राइस रेंज मिलता है। और एक एग्जांपल से समझेंगे, किसी और एक स्टॉक है एबीसी लिमिटेड, उसका हाई था एक सौ दस रुपया, लो था एक सौ आठ रुपया, तो हमारा रेंज बन गया दो रुपया, क्योंकि एक सौ दस में हम एक सौ आठ निकालते हैं तो दो रुपये आ गया। यह हो गया हमारा प्राइस रेंज। अभी आशा करता हूं कि आपको ये कैंडलस्टिक के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स जैसे हाई, लो, ओपन, क्लोज, उसके साथ-साथ प्राइस रेंज क्या होता है वो समझ में आ गया। हम अगले सेक्शन में अगर आपको ये कैंडल कैसे फॉर्म होता है और ये प्राइस रेंज क्या होता है समझ में आ गया, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट्स जो पढ़ रहे हैं अगले सेक्शन में वो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगी। वो कॉन्सेप्ट्स क्या है हम अगले सेक्शन में जाएंगे और उन्हें समझेंगे। चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अगले सेक्शन में, समझते हैं ये कॉन्सेप्ट्स क्या है। जब कभी भी हम कैंडलस्टिक चार्ट को देखते हैं तो हमारे मन में इन तीन प्रश्नों का उत्तर जानने की कोशिश होनी चाहिए। अगर हम इन तीन प्रश्नों का उत्तर कैंडलस्टिक चार्ट से निकाल पाएं तो हमें किसी भी कैंडलस्टिक पैटर्न को याद रखे बिना ही हम कैंडलस्टिक चार्ट को एनालाइज कर सकते हैं और अच्छा सा ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं। अगर हम इन तीन प्रश्नों का उत्तर जान पाएं तो हमारा ट्रेडिंग डिसीजन ऑब्जेक्टिव हो जाता है। इसलिए इन तीन प्रश्नों का उत्तर जानने की कोशिश होनी चाहिए। चलिए हम ये तीन प्रश्न क्या है ये देखते हैं और समझते हैं ये कैसे चार्ट पे लगाएं। पहला प्रश्न होता है who is in control, bulls और बेयर्स। आप जो कोई भी कैंडलस्टिक देख रहे हो उस कैंडल को कौन चला रहा है, बुल्स चला रहे हैं या बेयर्स चला रहे हैं? यह हुआ हमारा पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न होता है what is the price range of the candle in comparison with the previous candlesticks. जो कोई भी कैंडलस्टिक आप देख रहे हो उस कैंडल का प्राइस रेंज पिछले कुछ कैंडलस्टिक के तुलना में कितना बड़ा या छोटा है। ये प्रश्न हमें ये बताता है कि अगर बुल्स कंट्रोल पे हैं तो एक्चुअली वो कितना दूर प्राइस को ले जा सकें, या बेयर्स कंट्रोल पे हैं तो कितना दूर वो प्राइस रेंज को नीचे ले आ सकें। तो ये हुआ हमारा दूसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है जो कोई भी कैंडलस्टिक आप देख रहे हो उसका लोकेशन क्या है, where is that candlestick located. ये हुआ हमारा तीसरा प्रश्न। चलिए हम समझते हैं ये पहला प्रश्न का उत्तर कैसे हम चार्ट से जानेंगे। पहला प्रश्न है हु इज इन कंट्रोल, कौन इस कैंडल को चला रहा है, बुल चला रहे हैं या बेयर्स चला रहे हैं। वो जाने के लिए हमें प्रीवियस सेक्शन में जो हमने पढ़ा था एक कॉन्सेप्ट ऑफ प्राइस रेंज, वो समझना जरूरी होता है। अगर आपने नहीं देखा है तो आप एक बार रिवाइंड करके उस कॉन्सेप्ट को समझिए और इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे। अगर हमें कोई भी कैंडल का डोमिनेंट फोर्स या आप ऐसे कहेंगे कि कौन इस कैंडल को चला रहा है समझना है, तो हमें दो चीजों का गौर करना बहुत जरूरी होता है। एक होता है प्राइस रेंज उस कैंडल का और दूसरा होता है क्लोजिंग। अगर हम क्लोजिंग को और प्राइस रेंज को दोनों जोड़कर देखेंगे तो हमारा पहला प्रश्न का उत्तर जो है वो मिल जाता है। तो हम कैसे समझें कि ये क्या है? जो कोई भी कैंडल हम देख रहे हैं तो हमें ये पूछना है कि उस प्राइस रेंज के अंदर उस कैंडल का क्लोजिंग कहाँ पे आया है। एग्जाम्पल के तौर पे ये कैंडल देख रहे हो, यहाँ पे ओपन हुआ था, उसने ये लो लगाया था, फिर बुल्स ने उसको ऊपर ले गए और आते आते यहाँ पे क्लोज कर दिया। अगर आप इस कैंडलस्टिक का रेंज मार्क करेंगे तो हाई और लो को मार्क करेंगे तो वो ये हो गया अपना कैंडलस्टिक का रेंज, और क्लोज को मार्क करेंगे तो इस प्राइस रेंज पे यहाँ पे क्लोज हुआ है। तो अगर आप देखेंगे तो क्लोजिंग इस प्राइस रेंज के अंदर हाई की तरफ हुआ है। जो कोई भी कैंडल अगर प्राइस रेंज के अंदर हाई की तरफ क्लोज होता है तो हमें ये समझना है कि ये बुल्स के कंट्रोल में है, क्योंकि क्लोजिंग हाई की तरफ हुआ है। Bulls were the dominant force in that candle, इसीलिए वो हाई की तरफ क्लोज कर पाए। कहने का ये मतलब है जब कभी भी हम कैंडलस्टिक को, कैंडलस्टिक का क्लोजिंग प्राइस रेंज के अगेंस्ट पे कहाँ क्लोज हुआ है वो देखेंगे तो हमें ये पता चल जाएगा कि उस कैंडल को कौन चला रहा है। और एक एग्जांपल से समझेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये कैंडलस्टिक तो ग्रीन है, बिगिनर्स को समझाया गया है कि अगर ग्रीन होता है तो वो बुलिश है, एक्चुअल में ये बुलिश है ये समझेंगे। जैसे कि मैंने समझाया था हाई और लो को मार्क करेंगे तो ये हो गया हमारा प्राइस रेंज, और दूसरा हो गया क्लोजिंग, क्लोजिंग का मार्क कर दिया इस प्राइस रेंज पे। अभी देखेंगे ये क्लोजिंग हाई की तरफ है या लो की तरफ है, यहाँ पे तो लो की तरफ है, तो यहाँ पे अगर लो की तरफ हो गया तो सेलर्स के कंट्रोल में है। भले ये कैंडल पहला ग्रीन में था मगर लास्ट बैटल जो अंत में हुआ था वो सेलर्स के कंट्रोल में आ गया था। तो इस कैंडल को अगर आप देखेंगे, भले ये कैंडल ग्रीन है मगर ये कैंडल में सेलर्स का प्रेशर ज्यादा है, सेलर्स यहाँ पे डोमिनेंट फोर्स है। अगर हम ये कॉन्सेप्ट को समराइज करें तो सिंपल है, अगर जब कभी भी हम पहला प्रश्न पूछेंगे कि हु इज इन कंट्रोल, तो हमें ये देखना है कि क्लोजिंग उस कैंडल का प्राइस रेंज के अंदर किधर आया है। अगर हाई की तरफ आया है तो बायर्स कंट्रोल में है, अगर लो की तरफ आया है तो सेलर्स के कंट्रोल में है, अगर बीचों बीच में हुआ है उस प्राइस रेंज में तो ना बुल्स के कंट्रोल है ना बेयर्स के कंट्रोल में है, तो वो एक इनडिसीजन सा कैंडल बन गया है। जब हम ये समझ गए कि ये कौन चला रहा है, जैसे कि इस एग्जाम्पल पे देखेंगे तो इस कैंडल का हाई के नजदीक क्लोज हुआ है, तो इस कैंडल को बायर्स ने चलाया था, तो बायर्स यहाँ पे स्ट्रांग है, तो हमें बाइंग की और ट्रेड लेना ज्यादा प्रॉफिटेबल बना सकता है। उसी तरह से इस कैंडल का प्राइस रेंज के अंदर क्लोजिंग जो है लो की तरफ हुआ है, तो यहाँ पे सेलर स्ट्रांग है, सेलर एक डोमिनेंट फोर्स है। इस कैंडल में सेलर्स का कंट्रोल ज्यादा है, तो इसीलिए सेल साइड का ट्रेड हमें ज्यादा प्रॉफिटेबल बनाता है, तो हमें सेल साइड की ट्रेड्स लेना है। उसी तरह से आप ये कैंडलस्टिक्स को देखेंगे तो ये समझ में आ रहा है कि ये प्राइस रेंज के बीचों बीच क्लोज हुआ है। यहाँ बायर्स और सेलर्स का इक्वल फोर्स है, जो एक डिसीजन बनाने में दिक्कत हो रही है या इंडिसीजन सा हो रहा है इस पे, तो इसीलिए यहाँ पे कोई ट्रेड नहीं बनता है। तो कहने का यही मतलब है, जो कोई भी कैंडलस्टिक को चला रहा है उसके डायरेक्शन में हम ट्रेड लेंगे तो प्रॉफिटेबल रहेंगे। अगर दोनों डोमिनेंट फोर्स है या इंडिसीजन है तो हम ट्रेड से बाहर बैठेंगे। हम जितने भी एग्जाम्पल्स अभी देखे हैं इससे हमें ये पता चल रहा है कि कौन उसे चला रहा है, कौन कंट्रोल कर रहा है। मगर वो सभी एग्जाम्पल में हमने सिंगल कैंडलस्टिक को पढ़ा है। मगर जब हम रियल टाइम कैंडलस्टिक को देखेंगे तो बहुत सारे कैंडलस्टिक्स को देख के हमें ये पता लगाना होता है कि कौन इसे चला रहा है। आप एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे तो इस कैंडल का लास्ट कैंडल जो है एकदम बुलिश कैंडल है। इस कैंडल का हाई यहाँ पे है, लो यहाँ पे है, तो ये प्राइस रेंज के अंदर क्लोजिंग यहाँ पे आया था, तो ये क्लोजिंग हाई की तरफ है, तो ये लास्ट कैंडल को बायर्स ने चलाया था। मगर प्रश्न ये आता है कि एक्चुअली में ये प्रीवियस कुछ सेशन से बायर्स ने चलाया था। अगर आप रिसेंट कुछ कैंडलस्टिक देखेंगे, जैसे कि आप ये कैंडलस्टिक देख रहे हो, यहाँ पे सेलर्स का प्रेशर ज्यादा था। ये हुआ इस कैंडलस्टिक का प्राइस रेंज और क्लोजिंग हुआ लो की तरफ, तो इस कैंडल को बहुत सारे सेलर्स ने डोमिनेट किया था। अगर हम प्रीवियस कैंडलस्टिक के कंपैरिजन में ये बुल्स के कंट्रोल में है, उस प्रश्न को जानने के लिए हमें रिसेंट कुछ कैंडल्स को देखना पड़ेगा। तो कॉन्सेप्ट एकदम सिंपल है, मल्टीपल कैंडलस्टिक को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि कौन इसे चला रहा है। उसके लिए ये एक सिंपल रूल आपको समझना है। जो कोई भी आप कैंडलस्टिक एनालाइज करना चाह रहे हैं उसका एक ग्रुप बनाइए। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं एक चारों का एक ग्रुप बना रहा हूँ और उनको मार्क किया। अब इन चारों में से हाईएस्ट हाई किसका है, वो हो गया अपना हाई पॉइंट। इन चारों में से लोएस्ट लो को मार्क करो, वो हो गया हमारा लो। अब इन ग्रुप में से फर्स्ट कैंडल का ओपनिंग मार्क करो, ये हो गया हमारा ओपनिंग पॉइंट। और इन ग्रुप में से लास्ट कैंडल का क्लोजिंग मार्क करो, वो हो गया हमारा क्लोजिंग पॉइंट। अगर हम ये चारों पॉइंट को एक लाइन पे मार्क कर देते हैं तो ये ऐसा दिखेगा। जैसे कि मैंने प्रीवियस सेक्शन में पढ़ाया था ये कैंडलस्टिक फॉर्मेशन कैसा होता है, तो हम ये चार पॉइंट के और देखेंगे और ओपन और क्लोज का एक बॉक्स बनाएंगे। और इस कलर का आइडेंटिफिकेशन के लिए हमें एक प्रश्न पूछना पड़ेगा, ये क्लोज ओपन से ज्यादा है या कम है। इस केस में ज्यादा है तो ये ग्रीन बन जाएगा।
अभी ये देखना है कि अगर ये ग्रीन तो बन गया, वाकई में ये बुल्स के कंट्रोल में है, उसके लिए हमें ये प्रश्न के लिए देखना है प्राइस रेंज के अंदर क्लोजिंग किधर है। क्लोजिंग तो हाई के नजदीक है, इसीलिए हम ये जब कैंडलस्टिक मर्ज करेंगे और देखेंगे तो ये ग्रुप में ये समझ में आ रहा है कि वाकई में बुल्स ने इसको कंट्रोल किया है, क्योंकि क्लोजिंग जो है हाई की तरफ हुआ है। तो हम इस तरह से मल्टीपल कैंडलस्टिक को लेके समझ सकते हैं कि कौन उसे चला रहा है। इस तरह से हम मल्टीपल कैंडलस्टिक को मर्ज करके एक इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हैं कि कौन उस कैंडल को चला रहा है। और एक एग्जांपल के साथ समझेंगे तो आसानी से ये कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। एग्जांपल के तौर पे हम लेंगे दो कन्वेंशनल candlestick patterns. एक होता है बुलिश हरामी, जहां पे एक रेड कैंडल होता है और उसके बाद एक ग्रीन कैंडल होता है, जैसे कि आप देख पा रहे हो। एक बेसिकली बुलिश रिवर्सल है जो एक डाउन ट्रेंड के बाद जब कभी भी ऐसा एक पैटर्न बन जाता है तो हम रिवर्सल की या बुलिश रिवर्सल की ट्रेड लेने की सोचते हैं। इस पैटर्न को अगर हमारे कॉन्सेप्ट के साथ समझने की कोशिश करेंगे तो कितने आसानी से हम समझेंगे और बिना कोई नाम याद रखे हम ये डिसीजन पे आएंगे कि यहाँ पे बुल्स का कंट्रोल आ रहा है। जैसे कि आप देख रहे हो एक डाउन ट्रेंड है और उसके साथ डाउन ट्रेंड में चलते चलते एक बुलिश हरामी का पैटर्न बना है। हम एग्जांपल के तौर पे ये दो कैंडल को मर्ज करके देखते हैं कि यहाँ पे बुल्स का कंट्रोल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जैसे कि मैंने बताया था, पहला आपको ग्रुप करना है, जो कैंडल का भी एनालिसिस कर रहे हो तो वो ग्रुप करने के बाद हमारे केस में ये दो कैंडल हमने ग्रुप किया है और इन ग्रुप में से हाईएस्ट हाई पॉइंट को मार्क करना है, वो बन गया हमारा हाई पॉइंट, और लोएस्ट लो को मार्क करना है, वो बन गया हमारा लोएस्ट पॉइंट। फर्स्ट कैंडल का हमें ओपन मार्क करना है और लास्ट कैंडल का हमें क्लोज मार्क करना है। ये बन गया हमारे चार data points, open, high, low और क्लोज, हमारे मर्ज कैंडल। अब हम ओपन और क्लोज का एक बॉक्स बनाएंगे और क्वेश्चन करेंगे कि क्लोज ओपन से बड़ा है कि छोटा है। हमारे केस में क्लोज जो है ओपन से कम है, इसीलिए हम रेड कैंडल से दर्शाते हैं। तो जैसे कि मैंने बताया था, जब कोई भी कैंडल आप देख रहे हो तो हमें सिर्फ ये देखना है कि उस प्राइस रेंज के अंदर क्लोजिंग किधर आया है, हाई की तरफ आया है या लो की तरफ आया है या बीच में आया है। अगर आप जैसे कि देख पा रहे हो, ये कैंडल तो रेड है मगर इस कैंडल का क्लोजिंग जो है उस प्राइस रेंज के अंदर हाई की तरफ आया है। तो हाई की तरफ आने का मतलब है बायर्स ने इस कैंडल को चलाया है। पहला तो उसको सेलर्स ने कंट्रोल किया था, मगर आते आते बुल्स ने उसको कंट्रोल कर दिया। अभी जो ये लेटेस्ट कैंडल जो बना है इसमें बायर्स का कंट्रोल ज्यादा है, इसीलिए यहाँ के चांसेस जो हुए after a down trend buyers आना चालू किया है, तो बायर्स यहाँ पे कंट्रोल कर रहे हैं, तो रिवर्सल के चांसेस ज्यादा हो सकते हैं। और एक कैंडल को ऐड करके देखते हैं इसी बुलिश हरामी को। अगर और एक कैंडल आप ऐड करेंगे, ये कन्वेंशनल candlestick पैटर्न में three inside up candlestick pattern बताता है। अगर उसी तरह से आप मर्ज करेंगे तो मर्ज कैंडल कैसा दिख सकता है आप देखिए और यहाँ से फिर इंटरप्रिटेशन निकालिए कि ये किसके कंट्रोल में है। थ्री इनसाइड अप कैंडल भी एक बुलिश रिवर्सल कैंडल है जो after a down trend bullish reversal दिखाता है। जैसे कि मैंने बताया था, ग्रुप करो, हाईएस्ट हाई मार्क करो, लोएस्ट लो मार्क करो, फर्स्ट कैंडल का ओपन मार्क करो और लास्ट कैंडल का क्लोज मार्क करो। इन चारों पॉइंट्स का डेटा पॉइंट बनाओ और ओपन और क्लोज का एक बॉक्स बनाओ। बनाने के बाद क्लोज ओपन से ज्यादा है या बड़ा है, इस केस में क्लोज ओपन से बड़ा है, इसीलिए यहाँ पे ग्रीन बॉडी बन के आ रहा है। ग्रीन बॉडी बनने के बाद हमें पूछना है कि कौन इसे चला रहा है। अगर क्लोज हाई की तरफ है तो फिर बुल्स चला रहे हैं, अगर क्लोजिंग प्राइस रेंज के लो के तरफ हुआ है तो बेयर्स चला रहे हैं। इस केस में क्लोजिंग जो है हाई की तरफ हुआ है तो बुल्स इसे चला रहे हैं। इस तरह से हम trading डिसीजन बिना कोई candlestick पैटर्न को याद रखे बिना इंटरप्रेट कर सकते हैं मल्टीपल कैंडल्स को मर्ज करके। इस तरह से हम पहला प्रश्न who is in control, bulls या बेयर्स का उत्तर चार्ट से जान पाएंगे। मगर सवाल ये आता है कि अगर ये बुल्स या बायर्स कंट्रोल कर रहे हैं किसी चार्ट को, या सेलर्स चला रहे हैं, या सेलर स्ट्रांग है किसी कैंडलस्टिक पे, तो उनका कन्विक्शन कितना है वो कैसा पता चलेगा। इसीलिए हमें दूसरा प्रश्न का उत्तर जानना जरूरी होता है। जैसे कि मैंने बताया था, दूसरा प्रश्न होता है what is the price range of the candle in comparison with the previous candles. जो कैंडल आप देख रहे हो उसका प्राइस रेंज जो है प्रीवियस कुछ कैंडल्स के तुलना में कितना बड़ा या छोटा है, इससे हमें बायर्स और सेलर्स का कन्विक्शन पता चलता है। जैसे कि हम एग्जांपल से समझेंगे तो और ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि स्क्रीन पे एक एक्सवाईजी लिमिटेड है जो डाउन ट्रेंड में चल रहा है। अभी लेटेस्ट कैंडल जो देख रहे हो वो एक बुलिश कैंडल सा बन गया है। अगर आपको यहाँ से लग रहा है कि यहाँ से प्राइस रिवर्स हो सकता है तो आपको पहला प्रश्न तो बता देगा कि यहाँ पे बुल्स कंट्रोल कर रहा है। जैसे कि आप देख पा रहे हो ये एकदम बुलिश कैंडल है, यहाँ पे बुल्स का कंट्रोल आ चुका है। मगर उस बुलिश कैंडल में कन्विक्शन कितना है वो जानने के लिए हमें प्रीवियस कुछ कैंडलस्टिक्स को देखना पड़ेगा, उनका प्राइस रेंज जानना पड़ेगा। जो कोई भी लेटेस्ट कैंडल है उसके प्रीवियस कुछ कैंडल्स का प्राइस रेंज क्या है, क्या जो बायस जो आप बुलिशनेस की तरफ दिखा रहे हो वो बायस में कन्विक्शन है कि नहीं, वो समझने के लिए हमें प्राइस रेंज देखना है प्रीवियस कैंडल्स का। जैसे कि ये कैंडलस्टिक पे आप प्रीवियस कुछ कैंडल देखेंगे तो बहुत सारे रेड कैंडल्स बने हुए हैं और इससे ये तो पता चल रहा है सेलर्स ने इस प्राइस रेंज को कंट्रोल किया है, इन कैंडलों को सेलर्स ने प्रिडोमिनेंटली कंट्रोल किया है, बहुत ही ज्यादा कंट्रोल किया है। और अगर आप प्राइस रेंज भी देखेंगे तो बहुत ही बड़ा कैंडल से उन्होंने प्राइस को नीचे लाया है। इसका मतलब ये है बहुत ही बड़ा मोमेंटम से उन्होंने प्राइस को नीचे ले आया है। जब ये बुलिश कैंडल यहाँ पे बन रहा है सपोर्ट एरिया पे, भले ये एक बुलिश कैंडल है, मगर ये प्राइस रेंज जो है in comparison with the previous candles उतना कॉम्पिटिटिव नहीं है, उतना बड़ा नहीं है जो सेलर्स को टक्कर दे सके। इसीलिए यहाँ पे भले यहाँ पे प्राइस कुछ देर के लिए सस्टेन करे, बहुत ही ज्यादा प्रोबेबिलिटी होता है कि ये कुछ ट्रेडिंग सेशंस के बाद ये अपना ओरिजिनल डायरेक्शन जो डाउन ट्रेंड है वो कंटिन्यू कर सकता है। ये भी हो सकता है कि यहाँ पे कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है, इसीलिए प्राइस रुक रहा है, इसीलिए आप छोटे-छोटे कैंडल्स देख रहे हो। ये इस तरह से हमारा दूसरा प्रश्न का उत्तर हम जानेंगे और एक एग्जाम्पल के साथ हम उसे समझाएंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक सिमिलर एग्जाम्पल है जो एक्स वाई जेड लिमिटेड का है। यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट हुआ है। जैसे कि आप प्रीवियस कुछ कैंडल का प्राइस रेंज देखेंगे तो बहुत ही रिलेटिवली बहुत छोटा है in comparison with the latest green candle जो आप एंड पे देख रहे हो। ग्रीन कैंडल का प्राइस रेंज बहुत ही ज्यादा है प्रीवियस कुछ कैंडलस्टिक को आप कंपेयर करेंगे तो। यहाँ पे बायर्स जो है बहुत ही ज्यादा हावी हुए हैं इस सपोर्ट एरिया पे, तो जो रिवर्स कर सकता है उसका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है, क्योंकि जब सेलर्स प्राइस को नीचे ले आ रहे थे बहुत ही छोटे-छोटे कैंडलस्टिक के साथ प्राइस को नीचे गिरा रहे थे। यहाँ पे प्राइस रेंज एकदम छोटा सा है, इसका मतलब ये है कि मोमेंटम बहुत ही कम था, उनके यहाँ कन्विक्शन नहीं था, सिर्फ छोटे-छोटे कैंडल से रिटेलर्स को प्रॉफिट बुक करने दे रहे थे, वो रुक रहे थे। यहाँ बुलिश ट्रेंड रिवर्सल के ट्रेड ले सकते हैं क्योंकि कन्विक्शन ऑफ द बायर्स बहुत ज्यादा है in comparison with the conviction of the sellers. तो बायर्स सेलर्स को कॉम्पिटेटिवली हरा सकते हैं और प्राइस को ऊपर ले जा सकते हैं। इस तरह से हम दूसरा प्रश्न जो होता है उसका उत्तर चार्ट से जानेंगे। सिर्फ और सिर्फ अप ट्रेंड में ही नहीं, आप डाउन ट्रेंड में भी कर सकते हो। फर्क बस इतना ही है, जब आप अप ट्रेंड में ढूंढते हो तो सपोर्ट को ढूंढते हो, अगर डाउन ट्रेंड में देखते हो तो रेजिस्टेंस को देखते हो। तो हम एक डाउन ट्रेंड का एग्जाम्पल से भी इसे समझेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे हो प्राइस ऊपर आते आते रेजिस्टेंस के पास आया है। रेजिस्टेंस पे आते आते ग्रीन कैंडल्स का प्राइस रेंज जो रेजिस्टेंस के पास आते आते जो घट रहा है in comparison with the latest candles बहुत ही छोटा है। लेटेस्ट थ्री रेड कैंडल्स को कंसिडर करेंगे तो ये प्राइस रेंज बहुत ही कम है। तो बायर्स का कन्विक्शन जो रेजिस्टेंस पर आते आते बहुत ही कम हो रहा है। उसी तरह से अगर लेटेस्ट कैंडल्स को आप देखेंगे तो सेलर्स का कन्विक्शन आ रहा है, वो प्राइस रेंज में दिख रहा है, वो बहुत ही बड़े-बड़े कैंडल्स बना रहे हैं। इसका मतलब ये है कन्विक्शन सेलर्स का ज्यादा है और वो सेलर्स देख रहे हैं this is the best price for selling, इसीलिए यहाँ पे वो पूरे कन्विक्शन के साथ इस प्राइस पे एग्रेसिवली सेल कर रहे हैं।
तो इस तरह से हमारा दूसरा प्रश्न, what is the price range of the candle in comparison with the previous candlesticks, ये बताता है कि कन्विक्शन किसका ज्यादा है। इससे हम ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं कि ये अगर ये रिवर्स कर रहा है तो ये रिवर्सल सस्टेन होगा कि नहीं, या ये ब्रेकआउट हो रहा है तो ये सस्टेन होगा कि नहीं। इस तरह से हम दूसरा प्रश्न का उत्तर चार्ट से निकालते हैं और उससे हम ये पता कर लेते हैं कि बायर्स और सेलर्स का कन्विक्शन उस कैंडलस्टिक पे कितना है। अब तक हमने दो प्रश्नों का उत्तर चार्ट से जानने की कोशिश की है। एक है हु इज इन कंट्रोल, कौन उस कैंडलस्टिक को कंट्रोल कर रहा है, और दूसरा है what is the price range of the candlestick in comparison with the previous candlesticks. जो कोई भी कैंडलस्टिक आप एनालाइज कर रहे हो उसका प्राइस रेंज प्रीवियस कैंडलस्टिक के तुलना में कितना बड़ा या छोटा है। ये दो प्रश्नों से हमें बायर्स और सेलर्स का सेंटिमेंट पता चल रहा है, मगर सवाल ये आता है कि ये सेंटिमेंट किस जगह पे देखा जाए ताकि हम ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिटेबल ट्रेड्स लगा सकें इस एनालिसिस पर। इसीलिए हमें तीसरा प्रश्न का उत्तर जानने की कोशिश करना चाहिए। चलिए समझते हैं ये तीसरा प्रश्न क्या है और उसे कैसे एनालाइज करते हैं चार्ट पे। जैसे कि मैंने बताया था, तीसरा प्रश्न है where is the candlestick located और फॉर्म। जो कोई भी कैंडलस्टिक आप एनालाइज कर रहे हो या ग्रुप ऑफ कैंडलस्टिक आप एनालाइज कर रहे हो वो कहाँ पे बना है, वेयर इज इट फॉर्म्ड, ये हमारा तीसरा प्रश्न होता है। दोस्तों तीसरा प्रश्न का उत्तर जानने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो जरूर सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पे क्लिक करना so that you will be notified जब कभी भी मैं नया वीडियो इस चैनल पे डालता हूँ। अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करना ताकि मुझे पता चले कि जो मैं काम कर रहा हूँ आपको पसंद आ रहा है और आप तक पहुँच रही है जो मैं कहना चाह रहा हूँ। चलिए हम इस तीसरा प्रश्न का उत्तर चार्ट से जानने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मैंने बताया था, जो कोई भी कैंडलस्टिक आप देख रहे हो वो कैंडलस्टिक का लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि trading is all about probabilities. तो हमें उस जगह ट्रेड लेने की कोशिश होनी चाहिए जहां पे हम कम से कम लॉस करें और ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट करें। इसीलिए जो कोई भी एनालिसिस हम कर रहे हैं वो एक अच्छा लोकेशन पे होना चाहिए। तो सवाल ये आता है कि अच्छा लोकेशन क्या है। एक कॉन्सेप्ट होता है लोकेशन ऑफ कन्फ्लुएंस। अगर सरल भाषा में समझाएं तो वो लोकेशन जो होता है वो कन्फ्लुएंस का होना चाहिए। बहुत सारे कन्फ्लुएंस का मिलन उस जगह पे होना चाहिए। जैसे कि आप जो कोई भी कैंडलस्टिक एनालाइज कर रहे हो वो कैंडलस्टिक पे आप बाय ट्रेड देखने की कोशिश कर रहे हो तो वो उस बाय ट्रेड को सपोर्ट करने की जगह होना चाहिए। हम एक एग्जाम्पल लेंगे और इस कॉन्सेप्ट को समझेंगे ये लोकेशन ऑफ कन्फ्लुएंस क्या होता है। एग्जाम्पल के तौर पे हम एक्सवाईजी लिमिटेड लेंगे जो एक अप ट्रेंड में है और अभी लेटेस्ट जो है वो रिट्रेस करके सपोर्ट पे आ रहा है। अगर आप लेटेस्ट टू कैंडल्स को मर्ज करके देखेंगे तो वो एक बुलिशनेस को बताता है, जैसे कि मैंने प्रीवियस सेशन में बताया था। अभी ये कॉन्सेप्ट ऑफ कन्फ्लुएंस क्या होता है, जैसे कि आप चार्ट पे देख रहे हो कि एक कन्फ्लुएंस हमारा ये प्राइस जो है सपोर्ट पे है। अगर आप इस प्रीवियस ट्रेंड को फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल से मेजर करेंगे तो ये रिट्रेसमेंट जो आ रहा है वो 61% के करीब ये कैंडल बन रहा है। तो ये हो गया हमारा दूसरा कन्फ्लुएंस। अगर आप और एक कॉन्फ्लुएंस देखेंगे तो यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बन रहा है जो एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है। और आप चौथा कन्फ्लुएंस देखेंगे तो आप अपने लेफ्ट साइड देखेंगे तो पहला ये प्राइस जोन जो था वो एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, वो टूटने के बाद अभी ये सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है और प्राइस यहाँ पे रीटेस्ट करने की कोशिश कर रहा है। ये हुआ हमारा फोर्थ कन्फ्लुएंस। चलिए अब हम ये कॉन्सेप्ट को लगाते हैं और समझते हैं। जैसे कि हमारा पहला प्रश्न था हु इज इन कंट्रोल, ये दोनों कैंडल को मर्ज करके देखेंगे तो पता चल रहा है कि यहाँ पे बायर्स का कंट्रोल आ रहा है। और दूसरा प्रश्न होता है price range of the current candle in comparison with the previous candles, कितना बड़ा या छोटा है। अगर प्राइस रेंज को कंपेयर करेंगे लेटेस्ट कैंडल को तो प्रीवियस कैंडल से सिग्निफिकेंटली बड़ा दिख रहा है। तो दोनों प्रश्न का उत्तर तो हमें मिल गया कि ये बुल्स के कंट्रोल में है और बुल्स के अंदर कन्विक्शन भी आ रहा है और उसके साथ चार कन्फ्लुएंस इस प्राइस जोन पे बैठ रहे हैं। तो हमारा व्यू इस एनालिसिस का होना चाहिए यहाँ पे प्राइस रिवर्स हो सकता है अनलेस अदरवाइज प्राइस अगर कोई ब्रेकआउट का सिग्नल दे। मोटा मोटा आप देख रहे हैं तो चार कन्फ्लुएंस के साथ हमें ये पता चल रहा है कि यहाँ से प्राइस को रिवर्स होना चाहिए और हमारा एनालिसिस भी यही बता रहा है कि दो प्रश्नों का कि यहाँ पे बुलिशनेस आ रहा है। तो कहने का ये मतलब है जो भी एनालिसिस हम कर रहे हैं दो प्रश्नों का, वो एक तीसरा प्रश्न पे डिपेंडेंट है। मैं सिर्फ यही कॉन्सेप्ट पे नहीं बोल रहा हूँ, अगर आप ट्रेडिशनल कैंडलस्टिक पैटर्न भी देखेंगे तो वो भी यही बताता है कि जो कोई भी रिवर्सल या कंटिन्यूएशन पैटर्न देख रहे हो वो सही जगह पे देखना चाहिए, तभी वो एक डिजायरेबल रिजल्ट्स देगा। उसी तरह से हम भी जब कैंडलस्टिक को एनालाइज करते हैं तो वो एक कन्फ्लुएंस लोकेशन होना चाहिए ताकि हमारे रिजल्ट्स डिजायरेबल हो, हमारे पक्ष में हो। सेम एग्जांपल आप रेजिस्टेंस पे भी ट्राई कर सकते हो, जहां पे दो से तीन कन्फ्लुएंस उस रेजिस्टेंस पे हो रहे हैं और कैंडलस्टिक एनालिसिस सेलिंग साइड की ओर जाने के लिए बता रहा है, तो हमें सेल साइड की ट्रेड्स लेने चाहिए। तो कहने का यही मतलब है, जब कोई भी हम कैंडलस्टिक चार्ट को एनालाइज कर रहे हैं, हम तीनों प्रश्नों का उत्तर जानने की कोशिश करेंगे और उससे एक कंक्लूजन या व्यू निकालेंगे कि ये ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है या कहीं नहीं जा रहा है। उससे हम बुलिश व्यू, बेरिश व्यू और नो ट्रेड वाला डिसीजन लेंगे। इस तरह से आप ट्रेडिंग का एनालिसिस करना चाहिए और ट्रेडिंग डिसीजन बनाना चाहिए कैंडलस्टिक के चार्ट से। जो कोई भी मैंने सिखाया है ये कंप्लीटली एक प्राइस एक्शन बेस्ड एनालिसिस है। चलिए दोस्तों, मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं और आशा करता हूं कि मैंने बहुत ही सरल भाषा में आपको कैंडलस्टिक चार्ट को कैसे एनालाइज करें बिना कोई पैटर्न्स याद रखें, कैसे trading डिसीजन बनाते हैं, वो मैंने आसान भाषा में समझाने की कोशिश की है और आशा करता हूँ को आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कंटेंट पसंद आया तो ज़रूर एक लाइक करना और चैनल पे नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करना। इसी के साथ मिलता हूँ और एक वीडियो में और एक नए टॉपिक पे। तब तक हैप्पी trading, जय हिंद।